NG news के सभी दर्शकों को नमस्कार। आज की एक बड़ी बिग ब्रेकिंग न्यूज ये है कि हमारे देश के अंदर एक रीति रिवाज जो चला हुआ था कहीं ना कहीं उसको बिल्कुल पलट के रख दिया है। और किसने पलटा है, कैसे पलटा है, पूरी बातचीत करेंगे इस वीडियो के अंदर। थोड़ी सी मैं एक बार आपको जानकारी दे देता हूं। आपको पता है हमारे देश के हिंदू रीति रिवाज के अनुसार लड़की और लड़का की जब शादी होती है तो लड़का बारात लेकर जाता है और लड़की को लेकर आता है, यानी लड़की की डोली आती है। तो ऐसे में जो डेरा सच्चा सौदा है राम रहीम जी, उनके द्वारा पहल काफ़ी समय से चलती आ रही है। और उस पहल में क्या है, पहल का नाम क्या है, कुल का क्राउन। यानी कि इसमें क्या होगा, लड़की बारात लेकर जाएगी और लड़के को लेकर आएगी। इसमें मतलब ये नहीं है कि लड़का बहू बनकर आएगा, मतलब ऐसी कुछ बात नहीं है। इसमें समाज के अंदर संदेश देने का काम किया है। एक जो लड़का लड़की के साथ आएगा तो कहीं ना कहीं उसने एक समाज के अंदर बड़ा संदेश दिया है, क्योंकि जब भी लड़का बारात लेकर जाता है तो लड़की आती है। तो ऐसे में यही समझा जाता है जब भी हमारे देश के अंदर कि लड़का ही पैदा हो और भ्रूण हत्याएं होती है, तो इन इस समाज के अंदर ये चीज़ें बदलने के लिए ऐसी प्रथा शुरू की गई है कि लड़की को बोझ ना समझा जाए और लड़के को प्राथमिकता नहीं दी जाए। तो ऐसा ही कारनामा गांव सिंगवाल की एक बेटी ने करके दिखाया है और ये जो सारा श्रेय जाता है डेरा सच्चा सौदा को जाता है, जिन्होंने यहाँ पर जो मुहिम चलाई है उसमें साथ दिया है। पूरी बातचीत करेंगे। मंजू है सिंगवाल की बेटी और विनोद है, तो पूरी बातचीत करेंगे, पूरा इंट्रोडक्शन भी लेंगे। आप सभी से निवेदन है इस वीडियो को जरूर शेयर करें और आपको इस वीडियो से क्या संदेश मिलता है वो भी आप कमेंट कर कर जरूर बताएं और वीडियो को जरूर शेयर इसलिए करें ताकि समाज के अंदर इनकी जो जोड़ी बनी है वो दूसरों की भी बने ऐसे ही जैसे इनकी बनी है, और ऐसे ही समाज के अंदर लड़की को बड़ा दर्जा दिया जाए जैसे लड़के को दिया जाता है। शुरुआत कर लेते हैं। नमस्कार जी, क्या नाम आपका?
नमस्कार। मंजू।
मंजू, ये जो सेहरा आपने सर पर सजाया है, ये आप कैसे मुमकिन हुआ कि अ, समाज की एक रीति रिवाज था कि लड़के वाले बारात लेकर जाते हैं और लड़की को दुल्हन बनाकर लेके आते हैं, लेकिन ऐसे में अ, आपने सेहरा बांधा और आप लड़के को लेकर आए, तो ये आपके मन में आया, क्या कुछ पहल थी, थोड़ा बताइए। पहले तो आप ये बताइए भी आप पढ़े लिखे कितने हो?
मैंने एमएससी की हुई है फूड टेक्नोलॉजी से।
हम्म।
और ये जो प्रेरणा मुझे संत गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसा से मिली है।
यानी डेरा सच्चा सौदा की तरफ से।
हाँ जी, ये डेरा सच्चा सौदा की तरफ से एक मुहिम है कुल का क्राउन। उसके अंदर गुरुजी ने बोला कि जिनके घर में एक लड़की है वो भी अपना वंश चला सकती है, जैसे लड़के को अपने घर पे ला सकती है शादी करके, जैसे लड़कियाँ जाती हैं, लेकिन इसमें उल्ट होता है कि लड़कियाँ शादी करके लड़के को लेकर आती हैं, जिससे जो गोत्र है वो बच्चे के पीछे लड़की का लगेगा, ना कि लड़के का।
हम्म, हाँ। अच्छा अच्छा। अब जैसे आपका गोत्र है तो इसके पीछे लग जाएगा।
हाँ जी, जिसका सरनेम है वो मेरा लगेगा, आगे बच्चों के मेरा सरनेम चलेगा।
हाँ जैसे जैसे हाँ। अच्छा अच्छा। तो अ, जो ये बातचीत हुई इसमें मतलब पहल कहाँ से शुरू हुई? आपके परिवार के लोगों से बातचीत हुई या फिर डेरा सच्चा सौदा की तरफ से बातचीत हुई इस बात को लेकर?
मेरे पापा का ख्याल था कि हमारी एक ही लड़की है, टेंशन रहती थी उन्हें कि ये छोड़ के चली जाएगी तो हमारा क्या होगा।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो फिर गुरुजी हाँ जी, भाई नहीं था।
तो भाई नहीं था? अच्छा जी।
तो फिर पिताजी ने ये मुहिम चलाई हुई थी, तो पापा ने सोचा एक बार
यानी कि आ, आपके परिवार अ, न,
हम हम शुरू से ही डेरा सच्चा सौदा को फॉलो करते हैं।
अच्छा जी।
तो गुरुजी ने ये मुहिम चलाई हुई थी, तो पापा ने सोचा कि हमारी एक लड़की है तो हम भी इस मुहिम का हिस्सा बनते हैं।
हम्म।
तो उन्होंने डेरे में मेरा फॉर्म भरा कुल के क्राउन के लिए। फिर उन डेरे वालों ने हमारी जो बीच में मेंबर है उनसे बात करवाई और जो विनोद इंसा है जींद से, उनके साथ हमारा रिश्ता हुआ और वो भक्त मर्द गाजी बने। मैं उनको अपने घर शादी करके लेके आई हूँ और उनके साथ मैं अपना वंश आगे बढ़ाऊँगी।
अच्छा तो विनोद जी वैसे अ, रहते कहाँ हैं वैसे काम?
जींद और जींद।
अच्छा अच्छा। तो ये भी नामधारी है आपके परिवार के साथ?
हाँ जी, ये भी डेरा सच्चा सौदा से बचपन से ही जुड़े हुए हैं।
अच्छा जब आप आपको आपके पिताजी ने बताया भी ऐसे ऐसे अ, आप बारात लेकर जाओगे, क्या मन में आया एकदम से?
हाँ।
मतलब शौक लगा या फिर खुशी हुई या फिर एकदम से शर्माए आप भी मैं ऐसा नहीं कर सकती, मतलब कुछ चीजें आई हो आपके मन में?
नहीं, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि मेरे पापा मुझे इस काबिल समझते हैं कि मैं इस मुहिम का हिस्सा बन सकती हूँ और उन्होंने मेरा पूरा साथ दिया, पूरा सपोर्ट किया है।
हम्म। हम्म।
जैसे एक लड़के को दर्जा दिया जाता है, उस लड़के से भी बढ़ के दर्जा दिया मेरे पापा ने, मुझे हर चीज़ में सपोर्ट किया है।
हम्म।
तो उन्होंने सोचा कि मैं जो लड़के कर सकते हैं वो मेरी बेटी क्यों नहीं कर सकती है।
हम्म। तो जैसे अ, जो अ, आपका डेरा सच्चा सौदा है उसमें किस प्रकार के इन शब्दों को यूज किया जाता है, जैसे आपके और इनको, तो थोड़ा उनको भी बताइए जरा।
जो लड़की का है उसका नाम कुल का क्राउन होता है। क्राउन मीन्स कुल का ताज, जो वंश को आगे बढ़ाती है।
हम्म।
और जो लड़का होता है वो भक्त मर्द गाजी, क्योंकि अपना घर छोड़ना आसान नहीं होता।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
लड़की के लिए रीति रिवाज है शुरू से ही, लेकिन लड़के को घर छोड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है, तो इसलिए भक्त मर्द गाजी का दर्जा दिया गया लड़के को।
हम्म हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बड़ी बात। बिल्कुल बड़ी बात है, बिल्कुल बड़ी बात है। तो अभी जैसे अ, आपने इनसे ही बातचीत की, उसके बाद जैसे बातचीत हुई भाई अगला सेटिस्फाई है या नहीं, या मतलब इस- क्योंकि पढ़े लिखे आजकल जमाना है, एक दूसरे से बातचीत होती है, कैसे इससे ही बातचीत करने की कोशिश करी आपने?
नहीं, पहले डेरे में सबसे पूछा गया, फॉर्म भरवाया गया, आप सहमत हो या नहीं हो, फिर बाद में हमसे पूछा गया।
हम्म। हम्म।
वो डेरे के थ्रू होता सब कुछ।
अच्छा। तो मतलब पहली बार ऐसा देखा कि लड़की बारात लेके गई है बड़े गाजे बाजे के साथ। क्या घोड़ी भी चढ़े थे आप मतलब जैसे लड़का अच्छा अच्छा
नहीं, घोड़ी तो नहीं चढ़े थे क्योंकि वहाँ पे सिस्टम नहीं था ऐसा।
अच्छा अच्छा।
बरनावा में अलाउड नहीं था इतना, लेकिन हाँ जी, बारात यहीं से हाँ जी।
तो फिर बारात यहीं से लेके गए थे? बिल्कुल गाजे बाजे के साथ। तो मतलब पासा ही पलट दिया।
हाँ जी।
मिसाल बन गए आप तो। देश की पहली बेटी मिसाल कार कायम करने वाली पूरा हमारे रीति रिवाज थे उनको ही पलट के रख दिया है। और जो समाज के अंदर कुछ ना कुछ चेंज करे वो सबसे बड़ा आदमी होता है। तो ऐसे में गांव सिंगवाल की बेटी है जिन्होंने एक बड़ा कारनामा किया है और ये सभी मुमकिन हो हो पाया है डेरा सच्चा सौदा की वजह से, क्योंकि उनकी एक पहल थी। अगर उनकी पहल नहीं होती तो कहीं ना कहीं ये काम नहीं हो पाता। विनोद जी से बात करेंगे, जिनका हम ये नहीं कह सकते कि एक औरत औरत और मर्द से दोनों से बड़ा जिगरा है, क्योंकि अपना घर छोड़कर जाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में ये मर्द नहीं महामर्द है, बहुत बड़े। तो सर आपको बहुत पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई और धन्यवाद करते हैं कि आप इस मुहिम का हिस्सा बने हो।
Thank you thank you.
तो सर आपको कैसा लग रहा एक रीति रिवाज जो चेंज हुआ है उसमें आपने क्या मतलब किसी कैसी खुशी भी लगी है या समाज में कैसा क्या लगा?
हाँ ये जो रीति रिवाज है इसमें जैसे मैंने ये करा है तो बहुत खुशी मिल रही है क्योंकि एक अलग सी रीत है जो मैंने ज्वाइन करी है। तो ये ये हुआ है डॉक्टर संत गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसा डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख हैं। उन्होंने ये रीत बनाई है।
तो आप भी डेरा प्रेमी हो?
हाँ जी।
कितने वर्षों से हो?
मेरे को बीस साल हो गए।
अच्छा बीस साल हो गए।
हाँ जी।
तो जैसे आपके मन में पहले ही था अभी शादी इस तरह से करनी है या आपके मन में या अभी आया था जैसे अभी?
नहीं मेरे मन में ऐसा कुछ नहीं था एकदम से ही ये प्लान बन गया है।
अच्छा तो आपको सूचना कैसे मिली या आपके परिवार के लोगों की?
मम्मी ने जब एक आंटी हैं जो बीच की बिचौलिया जो बनी है उन्होंने उनको बताया कि ऐसे ऐसे एक लड़की है जो ये ऐसे भगत मर्द गाजी वाला करना चाहती है कुल का कराउन बनना चाहती है। तो मम्मी ने सोचा कि हमारे भी दो लड़के हैं अगर हम भी ये मुहिम को अपनाएं तो अच्छा रहेगा।
कहीं ना कहीं समाज में एक संदेश जाएगा।
समाज में एक संदेश जाएगा।
अच्छा जी तो अभी जैसे किसी आप आपके फ्रेंड सर्कल है तो उनसे भी बातचीत होती रहती होगी। तो उन्होंने आपसे फ़ोन पर कुछ बातचीत हुई भाई आपको शाबाशी दी हो या फिर कुछ बातचीत हुई आपसे?
कुछ तो है फ्रेंड जो स्टार्टिंग में तो मजाक बनाते हैं इस चीज़ का लेकिन उनको ऐसे कुछ पता नहीं है ना।
अच्छा अच्छा। मतलब समाज का सही पता नहीं उनको।
हाँ उनको अभी कुछ ऐसे पता नहीं है तो धीरे धीरे उनको मैं बता दूंगा अच्छे से वो समझ जाएंगे।
हम्म, हाँ, अच्छा जी। तो अब यहाँ आकर आपको कैसा फील हो रहा है?
यहाँ अच्छा लग रहा है।
अच्छा तो मतलब जैसे अपने घर पे रहते हो आप उससे ज़्यादा महसूस कर रहे हो कंफर्टेबल?
हाँ जी। हाँ गुरु जी ने आशीर्वाद दिया है और जैसे बहुत ज़्यादा खुशी मिल रही है ये ऐसी मुहिम को करके।
हाँ अच्छा अच्छा।
हाँ जी।
तो मन
अब जो मम्मी हैं जैसे वहाँ पर है तो उन्होंने बताया कि जैसे ये मुहिम ज्वाइन कर ली है तो मुहिम के बाद ये यही मेरा घर होगा। उसके बाद आशीर्वाद दिया है गुरु जी ने। अब इन्हीं को ही यानी सास ससुर है उनको ही माँ बाप ही मानना है और यही सेवा करनी है।
अच्छा जी।
हाँ जी।
तो घर में एक बात होती है मतलब जब भी दुल्हन जाती है तो दुल्हन ये बात एक दो दिन के बाद खाना बनाती है खाना लाती है तो मतलब यही लाएँगे या आपको लाना पड़ेगा? <laughs> दोनों मिलके करेंगे।
दोनों मिलके ही कर लेंगे।
ए, ए, जो भी काम होगा दोनों मिलके करेंगे।
हाँ जी।
अच्छा तो आपका क्या रहेगा मतलब अब परिवार को क्योंकि आप एक दूसरे परिवार का हिस्सा बनने जा रहे हो ऐसे में आपका भी नाम चर्चाओं में होगा क्योंकि एक समाज को आपने भी संदेश दिया है।
हाँ जी, इसमें तो यही होगा कि जैसे कि एक बार तो इन्हीं परिवार है जो सास ससुर है उनको ही हमने रियल मानना है। उन्होंने एक बताया था कि जो जैसे मम्मी बीमार हो जाती है, जो मम्मी है बीमार हो जाती है तो उनको ज़्यादा नहीं देखना क्योंकि हम यहाँ रह रहे हैं ना, तो इन पर ज़्यादा ध्यान रखना है क्योंकि वहाँ से तो अब नाता अलग ही हो गया ना, तो यहाँ पर ज़्यादा ध्यान देना है।
हम्म। अच्छा ये जो एक गोत्र वाली बात है कि आपका गोत्र अब नहीं चलेगा इनका सरनेम चलेगा तो इसमें भी आप खुश हो?
हाँ जी, में जब मुहिम ही चेंज हो रही है तो गोत्र तो चेंज हो जाए।
अच्छा।
हाँ।
अच्छा ए, एक समाज के अंदर मतलब एक प्रथा चली हुई थी। देखो प्रथा को चेंज करना सबसे बड़ी बात है। तो ऐसे में मतलब एक समाज का एक आप एक हिस्सा बने हो समाज का सबसे ऊपर का हिस्सा बने हो जो आपने ये पहल करी है। और कहीं ना कहीं अगर आपने ये पहल करी है तो कहीं ना कहीं दूसरी जगह पर इस ऐसा संदेश जाएगा कि जो लड़कियाँ जिनके घर में कोई भाई नहीं है कहीं ना कहीं वो अपना परिवार में किसी मतलब दूसरे को लेके आएँगे अपने परिवार का हिस्सा बनाएँगे और एक माता पिता जो अकेलापन महसूस रहे वो परिवार के बीच में फिर से हंसता खेलता दिखाई देगा। तो ऐसे में क्या लगता आपको?
बस यही लगता है कि जैसे यहीं आके बस या यानी सेवा ही करनी है यहाँ के तो और तो क्या है।
अच्छा। जैसे आपको आपको यहाँ आना पड़ा तो उसमें आपको जब आप, आप आ रहे थे उसमें भी उस समय भी आपने मतलब कुछ अ, कहते हैं भी शर्म महसूस हुई हो या फिर डेरे की वजह से आपने गर्व महसूस किया हो?
नहीं शर्म महसूस नहीं हुई, ये तो खुद का ही यानी खुद से ही हुआ है ना सब कुछ, तो मेरी सहमति है, घर वालों की सहमति है तो ये होता है, ऐसे नहीं।
सेटिस्फाइड। अच्छा। अच्छा मतलब आज दिल लग रहा है? पहले पहले दिन जैसे दिल नहीं लगता तो दिल लग रहा है आपका?
हाँ हाँ, दिल लग रहा है पूरा।
अच्छा अच्छा जी। तो क्योंकि जब भी मतलब ये बात नहीं कहते भाई लड़की भी जाती है देखो तीन चार दिन पाँच दिन दस दिन तो अपना परिवार जो जहाँ वो पली है जहाँ वो ये है वो छोड़ कर जाती है दूसरे घर में वंश चलाने के लिए तो कहीं ना कहीं भाई दिल थोड़ा लेट लगता है।
ज़्यादा
तो मतलब आपके साथ भी ऐसा होगा या आपने शुरू से ही दिल लगा लिया है?
स्टार्टिंग में तो ऐसे कुछ हो सकता है, एक दो दिन मैं ऐसे बोल नहीं सकता क्योंकि अभी स्टार्टिंग है, एक दो दिन के बाद ही बता सकता हूँ।
हम्म, हम्म, हाँ बिल्कुल। देश के अंदर वैसे तो हमारे एरिया में पहली बार एक मिसाल कायम की है दोनों ने। और मंजू की की तो जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है, क्योंकि इन्होंने एक वो संदेश दिया है कि जिसके घर में चिराग नहीं है, कहीं ना कहीं एक दूसरा चिराग उस परिवार का वंश चलाएगा और कहीं ना कहीं एक परिवार को फिर से हरा भरा करेगा। तो ये बहुत बड़ी मुहिम है। मंजू जी को बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। गाँव सिंगवाल की बेटी है और बहुत बड़ा काम किया है। गाँव के लोग और हमारे वीरेंद्र सरपंच जी है।